आज आपको दो ऐसे पॉइंट बताऊंगा जिनको जानने के बाद में आप न केवल Science बल्कि दुनिया की कोई भी किताब बिल्कुल आसानी से पढ़ भी पाओगे और उसके बारे में लिख भी पाओगे। केवल दो पॉइंट ऐसे हैं जिनको आप अगर समझ गए तो कोई भी किताब ना तो हार्ड होती है और ना ही वो सरल होती है, केवल अपने माइंडसेट की बात होती है। आप इन दो पॉइंट्स को आप हमेशा याद रखना। उसके बाद में चाहे दुनिया की कोई भी किताब आपको दे दी जाए, आप आराम से उसको पढ़ोगे, उसको समझोगे और उसके बारे में लिख भी पाओगे। ये टेंथ की सा-, जो Science की आपकी बुक है ये तो बहुत छोटी लगने लगेगी आपको उसको पढ़ने के लिए। केवल और केवल आपको दो पॉइंट समझने हैं। वो पॉइंट कौन से हैं? पहला पॉइंट तो होता है हमारा माइंडसेट, ठीक है। नंबर वन पे क्या आता है हमारा माइंडसेट, हमारा एक तो ये आता है। और नंबर दो पे जो पॉइंट आता है वो आता है हमारा एक्सप्रेशन, ठीक है। माइंडसेट और एक्सप्रेशन, बस ये दो पॉइंट है जो किसी भी बुक को आपको पढ़ा भी सकता है और उसको समझा भी सकता है और उसके बारे में लिखवा भी सकता है। हर कोई आपको ये तो बताता है कि कोई भी चीज़ हमें रटनी नहीं चाहिए, हमें समझनी चाहिए, लेकिन पंगा ये तो है कि उसको समझे कैसे, है ना, ये भी दिक्कत आती है। हमें भी पता है कि कोई चीज़ रटनी नहीं चाहिए, लेकिन कोई बताए तो सही, इसको समझे कैसे, ठीक है। कब हमें ये लगेगा कि हम इस चीज़ को समझ चुके हैं, तो उसका एक पैरामीटर मैं आपको बता रहा हूँ, इसको आप ध्यान में रखना। और उसके लिए केवल ये दो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। पहला है माइंडसेट। अब मान लीजिए आप, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आप टेंथ क्लास के विद्यार्थी हो, ठीक है, और आपको Science अपनी पढ़नी है। अब टेंथ क्लास का जो पहला चैप्टर है वो हमारा है केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन, माने रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण, ये हमारा पहला चैप्टर है टेंथ के अंदर। अब इस चैप्टर को मुझे पढ़ना है और मुझे ये चेक करना है कि मेरी समझ में आ गया कि नहीं आया है, ठीक है। तो आपको करना ये है कि सबसे पहले तो आपको स्कूल में जो पढ़ाया गया है, ठीक है, स्कूल में आपको बिल्कुल पढ़ाया गया होगा चैप्टर पहला ही और सबसे पहले ही पढ़ाया होगा, हो सकता है बाद में भी पढ़ाया हो, वो तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने ये चैप्टर पढ़ा हुआ है। इस चैप्टर को आप खुद से एक बार बुक से रीड करके देखिए, ठीक है। इस बुक को आपको क्या करना है, रीड करना है, बुक को इसको पढ़ना है। और पढ़ते टाइम अगर आपको ये फीलिंग आ रही है कि ये चीज़ें मुझे कुछ देखी देखी सी लग रही है, ये चीज़ें मुझे थोड़ी थोड़ी आती है, तो ये मान के चलना कि आपको वो चीज़ें समझ में आनी शुरू हो चुकी हैं। आपको ये पूरा का पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ना है और इसमें जो चीज़ें लिखी गई हैं उनको समझने का प्रयास करना है। अब यहीं आके हमारी चीज़ें फंसती है कि समझने का प्रयास करना, ये क्या करूं कि मुझे ये चीज़ें समझ में आने लग जाएं। तो करना ये है आपको, जैसे मान लीजिए आप लोग एक केमिकल इक्वेशन या रासायनिक समीकरण समझ रहे हो, ठीक है, रासायनिक समीकरण आपको ये चेक करना है कि मेरे समझ में आया है कि नहीं आया है।
आपने उसको बुक में से रीड किया और आपको अब ये चेक करना है कि समझ में आया हुआ है या मैंने रट लिया है। तो आपको एक चीज़ करनी है, इसके बारे में आप नेट पर जाइए कि केमिकल इक्वेशन या रासायनिक समीकरण लिखिए, उसको सर्च मारिए। और जब आप सर्च करोगे तो सेम टू सेम तो रिजल्ट सारे आएंगे नहीं, अलग-अलग टाइप से लोग उसको लिख के देंगे। मान लीजिए आपने सर्च किया और दो तीन वेबसाइट इस प्रकार से निकल के आई और सब अलग-अलग अपने-अपने तरीके से उसको बताएंगे। आपको ये करना है कि तीनों को चेक करना है सरसरी निगाहों से, उसको जैसे अखबार पढ़ते हैं वैसे फटाफट देखने। अगर तीनों को पढ़ते टाइम एक सेम कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में आ रहा है तो यकीन मानना वो चीज़ आपको समझ में आ चुकी है, ठीक है। और अगर ऐसा होता है कि इसको पढ़ते टाइम आपके दिमाग में कुछ और चल रहा है, इसको पढ़ते टाइम दिमाग में कुछ और नया कॉन्सेप्ट बन गया, इसको पढ़ा तो कुछ और ही बन गया, तब आपको वो समझ में नहीं आया, तब आपने उन चीज़ों को रट के रखा हुआ है, ठीक है। मैंने क्या बोला फिर से दोहराता हूँ मैं एक बारी। आपने स्कूल में पढ़ा है, उसके बाद में घर पे आके उस चैप्टर को पढ़ा है। चैप्टर को पढ़ने के बाद में अगर आपका कोई बड़ा भाई या कोई और है तो उसको आप टेस्ट दे सकते हो, और अगर नहीं है तो आप गूगल पे उस चीज़ को सर्च करके देखो। जब सर्च करोगे तो अलग-अलग कर-, प्रकार की वेबसाइट आएगी, अलग-अलग लोगों के जो एक्सप्रेशन है वो आएंगे, उनको आप चेक करना। अगर उन सबको पढ़ने के बाद में आपके दिमाग में एक कॉन्सेप्ट बन रहा है तो वो आपको समझ में आ चुका है। और अगर चार वेबसाइट पढ़ी आपने अलग-अलग और चारों में भी अलग-अलग ही आपका माइंडसेट बन रहा है तो आप इन चीज़ों को रट रहे हो, ठीक है। एक पैरामीटर हो गया रटने और समझने का। अब आपको ये करना है कि इन चीज़ों को फिर से पढ़ना है, समझना है। अब आपको चीज़ें समझ में नहीं आई है, अगर एक कॉन्सेप्ट बन रहा है तो चीज़ समझ में आ गई, और एक से ज़्यादा बन रहे तो समझ में नहीं आई। अपने टीचर के पास जाओ कि मुझे इस चीज़ में डाउट है, मुझे इस चीज़ को समझाइए, वो आपको अच्छे से समझा देंगे, ठीक है। ये तो हो गई माइंडसेट की बात कि चीज़ों को हमें समझना है, ठीक है। दूसरा है एक्सप्रेशन। जो भी आपके दिमाग में है उसको कहने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए। जैसे आपने ये चीज़ें पढ़ी, रासायनिक समीकरण आपको अच्छे से समझ में आ गया, एक कॉन्सेप्ट बन गया। अब उस, उस चीज़ को आपको बताना आना चाहिए, ठीक है। जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे, जब अपना आंसर लिखोगे तो उसमें वही करना है, ठीक है। जैसे अगर मान लीजिए आप मेला देखने के लिए गए, ठीक है, आपके गांव के पास में मान लीजिए कोई मेला भरता है, वहाँ पे आप देखने के लिए गए, वहाँ पर आपने चीज़ों को देखा और उन चीज़ों को देखने के बाद में आपके दिमाग में वो सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, लेकिन समस्या क्या है, अगर कोई आपको वो पूछ ले कि तुमने क्या देखा तो आप उसमें से आधी से ज़्यादा चीज़ें भूल जाओगे। आपको करना क्या है, अपनी इस एक्सप्रेशन कैपेसिटी को बढ़ाना है। यही दिक्कत आती है ज़्यादातर उनके साथ में जो थोड़े से इंटेलिजेंट होते हैं, उनको चीज़ें सारी आती है लेकिन एक्सप्रेस नहीं कर पाते, यानी ढंग से अपना आंसर नहीं लिख पाते। तो इस एक्सप्रेशन कैपेसिटी को कैसे बढ़ाएं, तो देखिए जब आप अपना आंसर लिखने के लिए बैठो तो पहला काम तो ये करना है कि दिमाग में जो कुछ भी चल रहा है उसको एक बारी साइड में कर दो, क्योंकि अब आप परीक्षा हॉल में बैठे हो, आपको अपना आंसर लिखना है। और ये केवल आपको थोड़ा सा ही समय मिलेगा, ऐसा नहीं कि पूरा दिन आपको वहीं बैठा के रखेंगे, फिक्स टाइम मिलता है, सबको बराबर ही टाइम मिलता है।
उसी टाइम में आपको अपना अच्छा सा आंसर लिखना है। और उस दौरान अगर आपके दिमाग में मेला चल रहा है तो फिर आपका आंसर का स्किप होना तो स्वाभाविक है। और पूरा का पूरा आंसर कभी भी इंटेलिजेंट लोगों के दिमाग से स्किप नहीं होता है, वहाँ पे कुछ पॉइंट मिस हो जाते हैं। और वहाँ पर क्या होता है कि जैसे थोड़ा सा कि मान लीजिए किसी ने याद कराया तो पूरा आंसर याद आ जाता है, लेकिन वहाँ पे याद कराए कौन, ये दिक्कत आती है। तो इसलिए पहला काम ये करना है कि अगर दिमाग में कुछ भी चल रहा है तो उसको बाहर भेजो, पहले दिमाग को खाली करो। केवल और केवल दिमाग में एग्जाम ही चलना चाहिए, एग्जाम हॉल के अंदर, ठीक है। पहला काम तो ये करना है कि अपने दिमाग को एकदम खाली कर देना है और दिमाग में हमारी अपने उस सब्जेक्ट को लिखना है, रखना है जिसका हमारा आज पेपर है, ठीक। दूसरा ये करना है कि दिमाग में जो भी स्ट्रेस है उसको इन चीज़ों के साथ ही बाहर भेज दो, क्योंकि आपके स्ट्रेस लेने से पेपर कोई आसान तो हो नहीं जाएगा। एकदम फ्री माइंड हो जाना है, ठीक है। और एक गलती जो हम लोग करते हैं उस समय अपने दिमाग में हम चीज़ों को रिवाइज करना शुरू कर देते हैं, तो उससे भी बचना है, क्योंकि उससे होगा ये कि आपका माइंड थक जाएगा और उसको फिर उसको आराम चाहिए होता है, तो उससे भी आपको बचना है। अपने आप जो चीज़ें दिमाग में आ रही है सब्जेक्ट को लेकर के, उसको तो आने दो, याद कर करके ऐसे करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि जब आप अपना आंसर लिखना शुरू करोगे, जब क्वेश्चन आपके सामने होगा, तब वो सारी चीज़ें अपने आप याद आनी शुरू हो जाएंगी, अगर आपने उनको समझ के रखा होगा तो। और अगर ऐसे ही बड़बड़ाओगे मन के अंदर तो फिर हो सकता है कि आप थोड़ा सा तनाव में आ जाओ, तो उससे भी आपको थोड़ा सा बचना है, ठीक है। दो चीज़ें मैंने आपको बताई, एक तो माइंडसेट, मैंने चीज़ों को समझना, और दूसरा है एक्सप्रेशन, माने किस प्रकार हम अपना आंसर लिख सकते हैं। ये दो चीज़ अगर हमारी समझ में आ गई तो उसके बाद दुनिया की कोई भी किताब हमारे लिए हार्ड नहीं होगी, चाहे वो साइंस से रिलेटेड हो, चाहे आर्ट्स से रिलेटेड हो, चाहे कॉमर्स से रिलेटेड हो, ठीक है। ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको देने का प्रयास किया है। आई होप इससे आपकी थोड़ी बहुत हेल्प ज़रूर हुई होगी। और आगे भी यदि इसी प्रकार की वीडियोज़ अगर आप पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें।